हेलो दोस्तों, माई हिस्ट्री नोट्स में आपका स्वागत है। और अगर आप मेरे पेज पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आने वाले वीडियो के अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आज का जो हमारा क्वेश्चन है वह है, क्या आप इस विचार से सहमत है कि गजनवी सैन्य अभियान भारतीय भूमि पर विदेशी आक्रमण था? तो चलिए शुरू करते हैं। नौवीं सदी के अंत में अब्बासी साम्राज्य का पतन हो रहा था। उसकी जगह इस्लाम अपना चुके तुर्कों ने ले लिया। तुर्क अब्बासी साम्राज्य में नौवीं सदी में महलों के पहरेदार और किराए के सैनिक के रूप में पहुँचे थे। जल्द ही वे बादशाहों को बनाने बिगाड़ने लगे। तुर्क कबीलों की लूटपाट करने की आदत थी। तेजी से आगे बढ़ना और पीछे हटना, बिजली की तरह टूट पड़ना और कमज़ोर दल पर हमला करना उनकी युद्ध कला के मुख्य अंग थे। मध्य एशिया में अंतिम सामानी राज्य जल्द ही समाप्त हो गया। अब मध्य एशिया में इस्लामिक क्षेत्रों की रक्षा का भार गजनवियों ने संभाला। यही वह समय था जब महमूद गजनवी उन्नीस ईस्वी में गजनी के तख्त पर बैठा और 1030 तक शासन करता रहा। महमूद को मध्यकालीन मुस्लिम इतिहासकार इस्लाम का एक नायक मानते हैं। भारत में इसे सिर्फ एक लुटेरे और मंदिरों के विनाशक के रूप में याद किया जाता है। कहते हैं कि महमूद ने भारत पर सत्रह हमले किए। तो दोस्तों, अब्बासी साम्राज्य के पतन के बाद मध्य एशिया पर गजनवियों का शासन हो गया, जो तुर्क थे। और इनकी खास विशेषता यह थी कि ये युद्ध कला में काफ़ी सक्षम थे और माना जाता है कि इन्होंने भारत पे कम से कम सत्रह बार हमले किए, जिसका नेतृत्व महमूद गजनवी ने किया। फारसी भाषा और संस्कृति गजनी साम्राज्य की भाषा और संस्कृति बन गई। इस प्रकार तुर्कों का इस्लामीकरण के साथ साथ फारसीकरण भी हुआ। यही संस्कृति थी जिसे तुर्क अपने साथ भारत में लाए। महमूद ने आरंभिक हमले उन हिंदू शाही राजाओं पर किए जो अफगानिस्तान और पंजाब पर शासन कर रहे थे। जल्द ही हिंदू शाही राजाओं ने दक्षिण पश्चिम सीमा पर इस आक्रामक राज्य के मुद्दे से उठने वाले खतरे को भांप लिया। हिंदू शाही राजाओं ने इस खतरे से निपटने का प्रयास किया, किंतु वह नाकाम रहे। बदले में गजनवी शासक ने काबुल और जलालाबाद के आसपास के क्षेत्र तबाह कर दिए। नौ सौ नब्बे तथा इक्यानवे के दौरान हिंदू हिंदू शाही राजाओं की भारी पराजय हुई। उसके बाद काबुल और जलालाबाद के सूबों पर कब्जा करके उन्हें गजनी में मिला लिया गया। एक शहजादे के रूप में महमूद ने इन लड़ाइयों में भाग लिया। उसने सत्तारोहण के बाद शाहियों के खिलाफ हमले फिर शुरू कर दिए। इस बीच शाही राजा जयपाल अपना राज्य पेशावर से पंजाब तक फैला चुका था। तो दोस्तों, दक्षिण पश्चिम सीमा पर महमूद गजनवी के हो रहे शक्ति विस्तार को कुछ हिंदू राजाओं भाप चुके थे, जिन्होंने उसको रोकने का प्रयास किया, लेकिन वह नाकाम रहे। और बदले में गजनवियों ने काबुल और जलालाबाद पर हमला कर उसे लूट लिया।
और इसी सैन्य अभियान में महमूद गजनवी भी शामिल था। पेशावर के पास 1001 ईस्वी की लड़ाई में जयपाल की फिर हार हुई। महमूद शाही राजधानी पर चढ़ा आया और उसे बुरी तरह तबाह कर दिया। हिंदू शाही राजा ने सिंधु नदी के पश्चिम का क्षेत्र महमूद को देकर शांति की स्थापना की। जयपाल की मृत्यु के बाद उसका बेटा आनंदपाल राजा बना। महमूद ने इसके बाद पंजाब में घुसने का प्रयास किया, जिसका प्रतिरोध शाहियों ने किया। 1009 ईस्वी में सिंधु नदी के पास युद्ध में आनंदपाल पराजित हुआ। आनंदपाल को एक अधीन राजा के रूप में लाहौर में राज्य करने की अनुमति दी गई, किंतु 1015 ईस्वी में महमूद लाहौर आ पहुँचा और उसे लूटकर आनंदपाल को खदेड़ दिया। जल्दी गजनवी शासन झेलम नदी तक फैल गया। इस तरह शाहियों के खिलाफ लंबा युद्ध चला और शाहियों ने जमकर प्रतिरोध किया। इस लड़ाई में शाहियों का समर्थन सिर्फ मुल्तान के मुस्लिम राजा ने किया, जो गुलाम प्राप्त करने के लिए गजनी से होने वाले हमलों से परेशान था। इस दौरान कोई भी राजपूत राजा शाहियों की मदद के लिए नहीं आया। तो दोस्तों 1000 ईस्वी में गजनवी और शाहियों के बीच में दोबारा लड़ाई हुई, जिसमें शाही दोबारा हार गए और उन्हें बदले में उसे सिंध नदी के पश्चिम का क्षेत्र गजनवियों को देना पड़ा। और जयपाल की मृत्यु के बाद उसका बेटा आनंदपाल राजा बना, जिसके साथ भी गजनवियों के दो युद्ध हुए, पहला 1009 ईस्वी में, दूसरा 1015 ईस्वी में, और दोनों में ही आनंदपाल को हार का सामना करना पड़ा। किंतु आश्चर्य की बात यह है कि कोई भी राजपूत राजा शाहियों की मदद करने के लिए सामने नहीं आया। महमूद की विजय को बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हुए सत्रहवीं सदी के इतिहासकार फरिश्ता ने लिखा है कि दिल्ली, अजमेर और कन्नौज के राजाओं समेत अनेक राजपूत राजाओं ने 1001 ईस्वी में जयपाल की मदद की थी, लेकिन तब तक तो अजमेर का राज्य स्थापित भी नहीं हुआ था और दिल्ली एक छोटा सा राज्य था। 1015 ईस्वी के बाद महमूद ने अगले छः वर्षों तक गंगा के मैदानी भागों में अनेक अभियान चलाए। इन हमलों का मकसद उन वैभवशाली मंदिरों और नगरों को लूटना था जिन्होंने कई पीढ़ियों के दौरान अकूत संपत्ति जमा कर ली थी। इस संपत्ति की लूट ने उसे अपने एशियाई शत्रुओं के खिलाफ युद्ध करने की शक्ति भी दे दी। महमूद के भारत के हमलों के बीच मध्य एशिया के युद्ध भी चलते रहे। महमूद भारतीय राजाओं को हाथ मिलाकर अपने खिलाफ एक होने का अवसर भी नहीं देना चाहता था। महमूद ने अपने आप को इस्लाम की शान में चार चाँद लगाने वाला महान बुत शिकन यानी मूर्ति भंजक के रूप में भी पेश किया, लेकिन उसने अपने सबसे दुस्साहसी हमले कन्नौज के खिलाफ 1018 ईस्वी में और सोमनाथ के खिलाफ 1025 ईस्वी में किए। तो दोस्तों 1015 ईस्वी के बाद महमूद ने गंगा के क्षेत्रों में छः वर्षों तक अनेक सैन्य अभियान चलाए और इन अभियान का मकसद उन मंदिरों को लूटना था जिन्होंने बहुत सारी संपत्ति अर्जित कर ली थी। और इस दिशा में उसके दो सबसे बड़े अभियान 1018 में तथा दूसरा 1025 ईस्वी में चलाए गए और यह दोनों अभियान कन्नौज और सोमनाथ के खिलाफ चलाए गए। और इसी दौरान महमूद ने अपने आप को एक मूर्ति भंजक के रूप में भी पेश किया।
कन्नौज की मुहिम में उसने मथुरा और कन्नौज दोनों को लूटा और तहस नहस कर दिया। अगले साल उसने बुंदेलखंड में स्थित कालिंजर पर धावा बोला और अकूत धन संपत्ति लूट लिया। वह अपने मन मुताबिक ढंग से यह सब इसलिए कर पाया क्योंकि उत्तर में उस समय कोई शक्तिशाली राज्य नहीं था, किंतु महमूद ने इनमें से किसी पर कब्जा करने की कोशिश नहीं की। 1025 ईस्वी में उसने सोमनाथ पर हमला करने की योजना बनाई, जो बहुत धनी मंदिर था और लाखों तीर्थयात्रियों को अपनी ओर खींचता था। इस हमले का उद्देश्य राजपूतों को आतंकित करना और झटका देना भी था, क्योंकि वह तीस हज़ार की नियमित सेना लेकर मुल्तान और जैसलमेर के रास्ते आगे बढ़ा। उसके आने पर नगर का कमानदार भाग खड़ा हुआ, लेकिन नागरिकों ने भारी प्रतिरोध किया। महमूद ने शिवलिंग को तोड़ दिया और आदेश दिया कि उसके कुछ भाग उसके साथ गजनई लाए जाए। वापस लौटने के दौरान जाटों तथा कुछ राजपूत राजाओं ने उसे रोकने का प्रयास किया, किंतु वह बेपनाह दौलत लेके गजनी वापस पहुँचा। तो दोस्तों, कन्नौज को लूटने के बाद उसने बुंदेलखंड में कलिंजर पर धावा बोला और वहाँ की संपत्ति को लूट लिया। और वो ऐसा सिर्फ इसलिए कर पाया क्योंकि कोई भी राजपूत राजा उस समय उसको रोक नहीं पाया और ना ही कोई इतना उस समय शक्तिशाली था। और उसके बाद 1025 ईस्वी में वह सोमनाथ मंदिर को लूटने के लिए अपनी तीस हज़ार सेनाओं के साथ चल पड़ा, जिसका विरोध सोमनाथ के नागरिकों ने किया, लेकिन उसके बावजूद भी उसने शिवलिंग को तोड़ा और उसकी संपत्ति को लूटकर वापस अपने राज्य गजनी लेकर चला गया। इस दौरान उसे कुछ जाटों और राजाओं ने रोकने की कोशिश की, किंतु वे नाकाम रहे। गजनी में 1030 में उसकी मृत्यु हुई। उपर्युक्त विवरण के आधार पर गजनवी सैन्य अभियान भारतीय भूमि पर विदेशी आक्रमण कहा जा सकता है। हालाँकि उसकी मंशा भारतीय खजाने को लूटने की थी। भारत के कुछ हिस्से जीतने के बाद भी उसने भारत में अपना राज्य स्थापित करने का प्रयास नहीं किया, किंतु भारत की सीमा के बाहर से किए जाने वाले किसी भी आक्रमण को विदेशी आक्रमण कहा जाता है, चाहे उसका उद्देश्य कुछ भी हो। भारत पर आक्रमण करने वाले गजनवी मूल रूप से तुर्क थे, जिनका विलय उस समय भारत में नहीं हुआ था। महमूद को मात्र लुटेरा कह देना सही नहीं है। पंजाब और मुल्तान पर गजनी की विजय ने उत्तर भारत की राजनीतिक स्थिति को पूरी तरह बदल कर रख दिया। महमूद की मृत्यु के बाद गजनवी साम्राज्य अब सिकुड़कर गजनी और पंजाब तक रह गया। गंगा के मैदान और राजपूताना में गजनवियों के लूटमार और हमले जारी रहे, पर वे अब भारत के लिए कोई गंभीर सैनिक खतरा पैदा करने की स्थिति में नहीं रहे। उत्तर भारत में ऐसी अनेक नए अनेक नए राज्य पैदा हुए जो गजनवी हमले का सामना कर सकते थे। तो दोस्तों, गजनवी आक्रमण को विदेशी आक्रमण कहा जा सकता है क्योंकि ये लोग मूल रूप से भारत के नहीं थे, बल्कि विदेशी थे। लेकिन इस बात को भी नकारा नहीं जा सकता कि इनकी मंशा खजाना लूटने की थी, ना कि भारत में राज्य स्थापित करने की। तो दोस्तों, महमूद गजनवी की मृत्यु के बाद गजनवी साम्राज्य की शक्ति में लगातार ह्रास होता चला गया। हालाँकि कुछ आक्रमण बाद में भी हुए, किंतु वह इतनी शक्तिशाली नहीं थे।
गजनवियों के सैनिक अभियान भारत पर विदेशी आक्रमण था। इसने उत्तर भारत क्षेत्र में अराजकता का माहौल उत्पन्न किया। साथ ही साथ इसमें भारत की अकूत संपत्ति को लूटकर अपना साम्राज्य गजनी में मजबूत किया। इसके बावजूद भी कुछ इतिहासकार इसे सही ठहराते हैं, जबकि कुछ इसकी कड़ी आलोचना करते हैं। गजनवी सैन्य अभियान को भारतीय राजाओं ने विदेशी आक्रमण माना और गजनवियों का जमकर मुकाबला किया। उस दौरान भारतीय राजनीति में स्थिरता मौजूद नहीं थी, जिसके चलते राजाओं ने एकजुट होकर गजनवियों का सामना नहीं किया। महमूद के सैन्य अभियान सफल होने के पीछे यही कारण था। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये टॉपिक भी समाप्त हुआ और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में और इसे देखने के लिए आपका शुक्रिया।